और वन्स अगें लेट्स टार्ट जोडिमान हमने क्लास में सीखा है जब कभी भी हम किसी को सला दें तो किसका यूज करते हैं शुड का किसका यूज करते हैं फर अड्वाइज फर ड्यूटी ऐस वेल जैसे मैं आप से कहूं कि आपको सुपर जल्ली उठना चाहिए तो कैसे आपको पूजा पाट करना चाहिए कैसे बोलेगे यूज का यूज करते हैं एक तो जब कभी भी हम किसी को उसका खरतब याद दिलाए मतलों इसकी ड्यूटी याद दिलाएं तो क्या लगाएं शुट क्या लगाएं और कई बार हम अच्छे बूरी की बात करें तब भी हम यूज कर लेते हैं जैसे कि कुछ काम अच्छे होते हैं कुछ काम बुरे होते हैं तो जैसे सही बोलना प्राइं तो यहां तक कोई problem है यह दो हमने सीख रखा है इससे आगे चलते हैं let's start क्या बोलेंगे तो present में अगर किसी को सला दें क्या आपके काम करना चाहिए तो हम use करते हैं you should क्या बोलते हैं ठीक ऐसे ही अगर कभी किसी को past में सला दें past में advise क्या आपके काम करना चाहिए था तो वहां हम लगाएंगे should have क्या लगाएंगे और should have के साथ हम हमेशा action की third form लगाते हैं for example जैसे मैंने आप से कहा कि भाई topic त्यार कर लेना discuss करेंगे और प्लीज प्रपेदर टॉपिक क्या बोला मैंने आप से अब जो आएंगे तो मैं आप से पूछूंगा भी आपने topic त्यार किया के नहीं किया कैसे पूछूंगा did you prepare the topic क्या बोलेंगे have you confirm कर सकता हूं अगर मैंने अभी अभी के लिए बोला हो तो ठीक है लेकिन मैंने कल काम दिया था तो यहां पूछते के तरीका होगा और आपने मना कर दिया भाई मैंने त्यार नहीं किया आए अपने को रीजन दिया समय भूल गया यह कौमन रीजन होता है समय भूल गया ठीक है बूलना होता है forget क्या होता है तो मैं भूल जाता हूँ I forget क्या बोलेंगे और मैं भूल गया I forgot past की बात है second form आईगी I forgot क्या बोलेंगे मैं कहूँ गया गलत बात है that's bad क्या बोलूगा मैं आपसे और सला दूँगा कि भाईसा आपको topic त्यार करना चाहिए था क्या बोलूगा यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब क्या बोलेंगे ऐसे काम के लिए बोली देते हैं यह फ्लीज टेक मैडिसन क्या बोलेते हैं और next day आपको देखा गया कि आपकी तबीत अभी भी ठीक नहीं है तो आपसे पहले दवा के बारे में confirm किया जाएगा क्योंकि ऐसा भी होता है कि दवा के लिए बोल दिया और आपने दवा खाई नहीं फैंक दी बच्चे लोग बहुत करते हैं असा तो पूछ लिए जाएगा भाई आपने दवा खाई कर नहीं खाई कैसे बोलेंगे और आपने मना कर दिया मैने नहीं खाई आये अब आप से पूछ भी लिया जाएगा भाई अपने क्यों नहीं खाई कैसे बोलेंगे वाई दिन्टी टेक मैडिसन तो आप नहीं बोला से मैं भूल गया I forgot क्या बोलेंगे मैं गलत बात है और सला दूँगा आपको एक काम करना चाहिए था you should have taken medicine क्या बोलेंगे ठीक ऐसे हम ही की बात कर लेते हैं मालो मैं आप से इनके वालें पूछो कि भाई इन्होंने दवा खाई कैसे बोलेंगे डिडी टेक मैडिसन क्या बोलेंगे अपने बूला से इन्होंने नहीं खाई क्यों नहीं खाई इन्होंने वाई दिडी टेक मैडिसन आपने बूला एक्शली क्या बोलेंगे यह भूल गए ही he forgot क्या बोलेंगे मने कर गलत बात that's bad क्या बोलेंगे खानी चाहिए थी नहीं he should have taken medicine क्या बोलेंगे तो मालक जब कभी भी हम present में किसी को सला दें कि आपको एक काम करना चाहिए तो क्या लगाएंगे you should और जब कभी भी हम किसी को past में सला दें आपको एक काम करना चाहिए था तो you should have और should have के साथ हमेशा हम third form लगाते हैं वर्प की is that clear कई बार आसा भी होगा कि आपको मना करना पड़ेगा तो मना करने के लिए you shouldn't have क्या बोलेंगे is that clear मालों यह कहें सर मैं तो बीमार हो गया मैंने क्या हुआ कि सर मैंने cigarette पिली I smoked क्या बोलेंगे मैं ही बुलूंगा यह नहीं पीनी चाहिए थी आपको you you shouldn't have smoked क्या बोलेंगे मालों इनने बोला से मैं फ्रेंड के घर पर गया उसने मझे पीट डाला मैं गलत बात है आपको जाने नहीं चाहिए था yes क्या सब्सक्राइब यू he shouldn't have gone क्या बोलेंगे तो आपको करना चीछ था you should have नहीं करना चीछ था you shouldn't have so many thank you so much